नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide group पर। दोस्तों आज एक टॉपिक लेकर आए हैं हम आपके लिए जिसमें हर एग्जाम में कम से कम चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है और ये टॉपिक है अयस्क और उसके खनिज, जो सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। आप इस वीडियो को अंत तक देख के अपने नोट्स बना सकते हैं कि कौन सी धातु किस अयस्क से प्राप्त की जा सकती है, तो आपके कभी भी कोई भी क्वेश्चन इस टॉपिक से गलत नहीं होंगे एग्जाम में। साथ साथ आप स्क्रीन पर टाइम टेबल देख रहे होंगे लाइव क्लास का, तो आप चैनल की लाइव क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे सभी क्लास का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। चलिए, तो सबसे पहले मैं आपको अयस्क और खनिज क्या होता है ये बता देता हूँ। तो आपने जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं अयस्क क्या होता है, तो उन शैलों को अयस्क या ओर कहते हैं जिनमें वे खनिज हों जिनमें कोई धातु आदि महत्वपूर्ण तत्व हों। अयस्कों को खनन करके बाहर लाया जाता है, फिर इनका शुद्धिकरण करके महत्वपूर्ण तत्व या धातुएं प्राप्त की जाती हैं। अर्थात अयस्क वो होते हैं जिनके द्वारा धातुओं को प्राप्त किया जाता है शुद्ध करके। तो ये एक प्रकार की खदानों से खोदकर निकाले जाते हैं और फिर इनको अलग-अलग प्रक्रिया से शुद्ध किया जाता है। हर अयस्क की एक अपनी प्रतिक्रिया होती है, शुद्ध होने की प्रक्रिया होती है, उसके द्वारा वह शुद्ध होकर धातु में परिवर्तित होता है। अब मैं आपके लिए हर धातु हर तत्व का अयस्क बताने जा रहा हूं, तो आप नोट्स जरूर बना लीजिएगा। सबसे पहले तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे एल्यूमिनियम। तो दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, अलग-अलग अयस्क देकर पूछ लेते हैं कि किस धातु का है ये अयस्क। तो एल्यूमिनियम के मोस्ट इंपॉर्टेंट अयस्क कौन-कौन से होते हैं, तो बॉक्साइट होता है, क्रायोलाइट होता है, कोरंडम होता है और डायस्पर। ये चार अयस्क मेनली जो हैं एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं एल्यूमिनियम के अयस्क के रूप में। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। तो अब आपसे पूछा जा रहा है चांदी। चांदी के हर प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। विद्युत की सबसे सुचालक होती है चांदी। चांदी के बारे में कहा जाता है कि अधिकतर क्वेश्चन जो है चांदी के साइंस में पूछे जाते हैं अलग-अलग प्रकार से। अब आप देख लीजिए कि चांदी किस किस अयस्क से प्राप्त की जाती है। तो अर्जेंटाइट अयस्क होता है, नेटिव सिल्वर अयस्क होता है, एजुराइट अयस्क होता है, सिल्वर अयस्क होता है और एजुराइट। तो ये आपका जो है चांदी के अयस्क हैं जो अलग-अलग नाम से पुकारे जाते हैं और इनसे उत्खनित करने के बाद में शुद्ध रूप से चांदी प्राप्त की जाती है। चांदी विद्युत की सबसे ज़्यादा सुचालक होती है और विद्युत उपकरणों में इसका अधिक प्रयोग किया जाता है जो महंगे होते हैं उनमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो जस्ता की बात हो रही है। जस्ता जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस है, एग्जाम में आपने कई बार अलग-अलग टाइप से जस्ता पूछा होगा, देखा होगा। आपने गैल्वनाइजेशन में जस्ते का नाम सुना होगा कि धातुओं पर जस्तीकरण किया जाता है जंग से बचाने के लिए, उसको गैल्वनाइजेशन कहते हैं या यशदकरण कहते हैं या यशदी लेपन कहते हैं। तो जिंक ब्लैंक, जिंकाइट और कैलामीन, ये जो है जस्ता या जिंक कह लें आप, इसके अयस्क होते हैं।
तो जस्ता की बहुत अलग अलग प्रकार से अलग अलग काम होते हैं। साइंस में क्वेश्चन कई प्रकार से बनता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जस्ते के अयस्क कौन कौन से होते हैं, तो जिंक ब्लेंड, जिंकाइट और कैलामीन, ये तीनों जस्ते के फेमस अयस्क हैं जो हर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो नोट्स जरूर बना लीजिएगा। अगला देख लेते हैं क्या पूछा गया है। लोहे की बात हो रही है तो लोहे के तो बहुत सारे अयस्क होते हैं जिसमें हेमेटाइट प्रायोरिटी के साथ में हमेशा पूछा जाता है। तो हेमेटाइट के साथ साथ और कौन कौन से अयस्क होते हैं देख लेते हैं। तो मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, सीडेराइट, लाइमोनाइट, आयरन और पायराइट, आयरन पायराइट, ये सभी जो हैं लोहे के फेमस अयस्क होते हैं। क्वेश्चन में हेमेटाइट, मैग्नेटाइट कई बार पूछा गया है, लेकिन बाकी के ये तीन अयस्क हैं इनका नाम आपने शायद ही सुना होगा। तो ये भी क्वेश्चन बनता है। लोहा जो है प्रकृति में सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला एक धातु है। अधिकतर पृथ्वी की काम करने वाली चीज़ें जो हैं लोहे के ऊपर डिपेंड रहती हैं। सबसे ज़्यादा काम करने वाली चीज़ों को लोहे के द्वारा ही बनाया जाता है। तो इसके अयस्क भी एग्जाम में कई प्रकार से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सीसा। सीसा जो है प्रकृति में सबसे देरी से खत्म होने वाले तत्वों में से एक है। प्रदूषण में सबसे ज़्यादा कारक जो है शीशा होता है। नाभिकीय विखंडन में भी शीशा उत्पन्न होता है। गाड़ियों के धुएं में से भी लास्ट में शीशा ही निकलता है जो वायु प्रदूषण को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो शीशे के अयस्क कौन कौन से हैं? गैलेना, एग्लेसाइट, पायरोटाइट, ये जो है तीन मेनली शीशे के अयस्क हैं और शीशे को आप इंग्लिश में लेड बोलते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? शीशे के तीन मेनली अयस्क हैं, वो कौन कौन से हैं? गैलेना, एंग्लेसाइट और पायरोटाइट इसके शीशे के अयस्क माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मैग्नीज की बात कर लेते हैं। तो मैग्नीज भी आपने कई प्रकार से सुना होगा, मैग्नीज डाइऑक्साइड के बारे में सुना होगा, अलग अलग रिएक्शंस होते हैं इसके। तो मैग्नीज के अयस्क कौन कौन से हैं? पायरालुसाइट और मैग्नाइट, ये ये दो मेनली अयस्क हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं मैग्नीज के। तो अगर आपसे पूछा जाता है मैग्नीज के अयस्क के बारे में तो आप ये दो नाम जरूर याद करके रखें, पायर पायरालुसाइट और मैग्नेटाइट, ये दो मैग्नीज के मुख्य अयस्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तांबा। जी हाँ दोस्तों, तांबा जो है अधिकतर कहें तो एक प्रकार से जितने भी थर्मामीटर्स वगैरह होते हैं, तांबे की प्राथमिकता उस थर्मामीटर में ज़्यादा दी जाती है। अधिकतर थर्मामीटर जो है एक प्रकार से किसी भी प्रकार का मीटर है जो जांचने के लिए यूज़ किया जाता है, तांबे की ही अधिकता से बनाया जाता है क्योंकि ये ज़्यादा समय तक चलता है। तो तांबे के अयस्क कौन कौन से हैं? कैल्कोपायराइट, क्यूप्राइट, एजुराइट और मेलाकाइट, ये जो है तांबे के अयस्क हैं। तांबा जो है प्रकृति में काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है और कई धातुओं में तांबे की प्राथमिकता के साथ में मिक्सचर करके और अलग-अलग प्रकार की धातुएं बनाई जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है टिन। तो टिन जो है, टिन का फेमस अयस्क है कैसीराइट। टिन जो प्राप्त किया जाता है कैसीराइट से प्राप्त किया जाता है और टिन भी बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है अलग अलग प्रकार से। जैसे सोल्डर किसका है, तो सोल्डर सीसा और टिन को मिला के सोल्डर बनता है इलेक्ट्रिक उपकरणों को जोड़ने के लिए। तो टिन आपने सुना होगा, सोल्डर किससे बनाए जाते हैं इलेक्ट्रिक उपकरणों को जोड़ने के लिए, तो सीसा और टिन से मिलाकर बनाए जाते हैं। तो टिन का अयस्क क्या है, कैसीराइट टिन का अयस्क है। नेक्स्ट देखते हैं पारा या मरकरी, आपने सुना होगा एच जी से डिनोट करते हैं। सिनेबार इसका अयस्क है, एस एच जी सिनेबार का सिंबॉलिक सूत्र होता है। आपने देखा होगा पारे को लोहे के बर्तन में रखते हैं, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, क्यों? क्योंकि पारा उसके साथ में रिएक्शन नहीं करता, बाकी सभी धातुओं के साथ में पारा रिएक्शन करके अमलगम बना लेता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पारे का अयस्क मेनली जो है सिनेबार है, जिसको एच जी एस के नाम से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सोडियम की बात कर लेते हैं। तो सोडियम के अयस्क कौन कौन से हैं, सोडियम क्लोराइड, बोरेक्स जिसको सुहागा बोलते हैं हिंदी में। बोरेक्स जो है हमारे टूथब्रश, जो टूथपेस्ट होते हैं, टूथपेस्ट में बोरेक्स मिलाया जाता है जिससे हमारे दांत साफ होते हैं। सोडियम क्लोराइड, बोरेक्स जिसको सुहागा बोलते हैं, sodium nitrate, sodium carbonate, sodium sulphate, तो ये सभी जो है सोडियम के अयस्क की कैटेगरी में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कैल्शियम की बात करते हैं। तो कैल्शियम का अयस्क होता है कैल्शियम कार्बोनेट, आपने इसका कई बार नाम सुना होगा, कैल्शियम कार्बोनेट कैल्शियम का फेमस अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर सोडियम। तो सोडियम के क्या क्या अयस्क होते हैं, चिली सॉल्ट पीटर जिसको हिंदी में बोलते हैं खनिज लवण। तो सोडियम अगर प्राप्त करना है तो चिली सॉल्ट पीपर के द्वारा सोडियम प्राप्त किया जा सकता है अलग अलग प्रक्रिया के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जिप्सम की बात कर लेते हैं। तो जिप्सम जो है फ्लो फ्लूओस्पार फास्फोराइट, जिप्सम आपने देखा होगा सीमेंट बनाने में जिप्सम का यूज करते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जिप्सम क्यों मिलाया जाता है सीमेंट में। तो जिप्सम क्या करता है, सीमेंट के जमने की दर को थोड़ा स्लो कर देता है जिससे कंक्रीट सेट हो जाता है। जिप्सम जो है आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस में पाया जाता है। तो जिप्सम एक प्रकार की कठोर प्राकृत कठोर अवस्था प्रदान कर देता है किसी भी चीज़ को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जिप्सम के कौन कौन से अयस्क हैं, फ्लोस्पार और फास्फोराइट जो है जिप्सम के अयस्क हैं। नेक्स्ट देखते हैं पोटेशियम की बात करते हैं। पोटेशियम आपने देखा होगा, पोटेशियम जो है एक प्रकार से हमारे लिए सुपोषण का भी काम करता है। शरीर में अलग अलग प्रकार से पोटेशियम का यूज़ होता है, हड्डियों में अलग होता है, हृदय में भी पोटेशियम का काफ़ी ज़्यादा महत्व है। फास्फोरस, पोटेशियम ये सभी जो है शरीर के अच्छे खनिज लवणों में से एक हैं। तो पोटेशियम किस किस से पाया जाता है, पोटेशियम कार्बोनेट और पोटेशियम नाइट्रेट, इनसे जो है आपका पोटेशियम प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मैग्नीशियम की बात कर लेते हैं।
तो मैग्नीशियम जो है मैग्नेसाइट, एप्सोसाइट, डोलामाइट और कार्नेलाइट, ये चार अयस्क होते हैं मैग्नीशियम के। तो इन सभी से आप मैग्नीशियम प्राप्त कर सकते हैं। पोटेशियम, मैग्नीशियम ये बहुत ही महत्वपूर्ण खनिज लवण होते हैं हमारे शरीर के लिए, डेवलपमेंट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो एंटीमनी सुरमा की बात हो रही है, तो आपको एंटीमनी कम सुरमा के नाम से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो ये जो है सुरमा किसका अयस्क है? तो स्टिबनाइट का अयस्क है सुरमा, सॉरी सुरमा का अयस्क है स्टिबनाइट। अगर आपसे पूछा जाए कि एंटीमनी या सुरमा का अयस्क क्या होता है, तो स्टिबनाइट सुरमा का अयस्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टाइटेनियम। जी हाँ दोस्तों, टाइटेनियम को रणनीतिक धातु का दर्जा दिया गया है और टाइटेनियम जो है इल्मेनाइट से प्राप्त की जाती है। तो दोस्तों ये थे कुछ महत्वपूर्ण खनिज और इनके अयस्क। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ साथ चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए लाइव क्लास भी ज़रूर ज्वाइन कर लें। सुबह छः बजे जनरल अवेयरनेस, दोपहर एक बजे करंट अफेयर्स, शाम को सात बजे जनरल साइंस और रात में दस बजे वन लाइनर। चैंपियंस, वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त इस वीडियो को देख सकें और अपने नोट्स बना सकें, क्योंकि इस टॉपिक से कम से कम चार से पाँच नंबर तो आते ही आते हैं। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।